अजमेर की व्यापारी पर लगा 34 लाग की ठगी का आरोप सूरत के सलामतपूर थाने में दर्ज हुआ है मुकत्मा सूरत के सलामतपूर थाने में कपड़ा व्यापारी से 34 लाग 34,000 की ठगी करने वाले 5 लोगों के किलाफ मामला दर्ज कराये गया है आरोपी ने व्यापारी को बरोसे मिले कर लाग रुपे का ड्रेस माटेरियल उधार में लिया था जानकरी के नुसर गुर्दोर रोड पर रहने वाले प्रद्युमन जैन ने शिकायत में बताया कि आरोपी ने दुकान से 25 अक्टूबर 2018 से 13 जनवरी 2019 के बीच अलग-अलग बिल से 34,34,000 का माल खरीता था एक मा में पैसे लोटाने की बात कही थी शिकायत करता प्रद्युमन जैन ने बताया कि एजमेर के वैपारी नवनित सिंग और लक्षमी नरण शर्मा जो की पाली और जेतरण की निवासी बताय जा रहे है जिनके दुकान टिंगी बजार की सिद्धी विनाएक मारकेट में साइक क्रियेशन शॉप नमबर साथ के नाम से सित है उसके मालिक नवनित सिंग और लक्षमी नरण शर्मा ने पहले नगत में माल खरीद के उन्हें बरोसा दिलाया होराइसर निंदे न्यूस की टीम ने जब इस पूरे मामले को जानना चाहा और बदाय गए एडर्स पर पहुंचे तो दुकान पर नवनित और लक्षमी नरण तो मिले नहीं लेकिन उनकी दुकान खुली थी और दुकान पर काम करने वाले किशोर से जब हमारी टीम की बात हुई तो उन्होंने बताया कि किसी भी तरह का कोई फ्रॉड नहीं हुआ है और दुकान माले की पेमेंट लेने के लिए पार्टों के पास गए हुए है किशोर का कहना है कि अगर किसी भी तरह का कोई फ्रॉड हुआ होता तो दुकान बंद मिलती किशोर ने कहा कि जल्दी पार्टी से बात कर इस मामले को सुलजाए जाए है ना इदर हुए होगी साइद हो सकता हूँ सुनने माई या इसा कुछ नहीं फ्रोड करते तो थोड़ी बेठेते यार हम लोग चले जाते कबके यहां से क्या नाम है आपके सेर्जी का नाम निवनित सिंगे और कहां पर रही है दुकान है अब डिगी बाजार में है यह दु इसा कुछ नहीं है फ्रोड होगे रहा का वो पार्टी को थोड़ा प्रमेर देना था लेकिन लेट हुआ उसकी वज़े से उन्होंने किया है तो वह मुर्लब सब किलियर हो जाएगा जल्दी किलिर हो जाएगा अब वो तो सेर्जी को और उनको भी पता है मुझे प्रूपर